जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube चैनल Mission University पर। तो आज हम बात करने वाले हैं रीजनिंग की पहली क्लास में हम आ चुके हैं, जिसमें आपको पढ़ना है सीरीज के बारे में, यानी श्रृंखला के बारे में आपको पढ़ना है। ठीक है, तो अगर आप वीडियो ओपन कर चुके हैं तो सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर दें और शेयर कर दें, जैसे आपके जो और भी दोस्त हैं उनको भी ये जानकारी प्राप्त हो कि Mission University पर मिशन सिलेक्शन सीरीज शुरू हो चुकी है और सिलेक्शन यहीं से ही होगा। ठीक है, तो आइए सबसे पहले देखते हैं श्रृंखला होती क्या है। ठीक है, टाइम को वेस्ट नहीं करते हैं क्योंकि समय बहुत इंपॉर्टेंट होता है ज़िंदगी में। तो श्रृंखला होती क्या है पढ़ के देखते हैं। लिखा है किसी विशेष किसी विशेष समूह में अक्षर अथवा अंक के सुव्यवस्थित क्रम को श्रृंखला कहते हैं। ठीक है, किसी विशेष समूह में अक्षर अथवा अंक के सुव्यवस्थित क्रम को श्रृंखला कहते हैं। ठीक है, आइए देखते हैं, आगे पढ़ते हैं क्या लिखा है। इस प्रकार के प्रश्नों में कुछ अंक अथवा वर्णमाला के अक्षर दिए जाते हैं जो कि विशेष अनुक्रम में लिखे होते हैं। इस क्रम में एक या अधिक अंक अथवा अक्षर छोड़ दिए जाते हैं। अभ्यर्थी को उसके बदलने का ढंग समझकर यह ज्ञात करना होता है कि रिक्त स्थान पर कौन सा अच्छा लगा। ठीक है, यानी कि जो उदाहरण दिया, सबसे पहले समझिएगा किस प्रकार से क्वेश्चन आएंगे। तो जैसे पहला ऑप्शन दिया है यानी कि सत्ताईस पैंतालीस नौ पंद्रह तीन पाँच। तो यहाँ पर आपको सीरीज देखना है कि क्या हो रहा है सीरीज में, क्या चल रहा है। ठीक है, तो सबसे पहले देखते हैं सत्ताईस से पैंतालीस हो गया तो बात समझ में नहीं आई। कभी-कभी सीरीज में जानते हो दो चीज़ें हो जाती हैं, दो चीज़ें हो जाती हैं, मतलब कि दो चीज़ें इसमें दो सीरीजें चल रही हैं। जैसे देखते हैं क्या चल रहा है, दो इसमें क्या चल रहा है, देखो नौ तरीका सत्ताईस, पंद्रह तिया पैंतालीस, तीन तरीका नौ। अब कौन सा अच्छा अक्षर आएगा, कौन सा ऐसा अक्षर आएगा जो तीन का होगा, तो एक हो जाएगा यहाँ पर, एक का तीन गुना तीन हो जाएगा। ठीक है, बात समझ में आ गई मेरे दोस्तों। आ, अगर बात समझ में आपको आ गई है तो कमेंट कर दें कि हाँ सर समझ में आ चुका है। ठीक है, तो यहाँ पर कौन सा आंसर हो जाएगा, ए हो जाएगा। ए उदाहरण के लिए आपको समझ में आ चुका है। तो अब चलते हैं अपने प्रश्नों के ऊपर। दिमाग एकदम खोल कर बैठिएगा, एकदम शार्पली दिमाग लगाना है। ठीक है, बहुत मस्त मज़ा आने वाला है। और चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर कर दें। अच्छा दोस्तों, तो सबसे पहले देखते हैं फर्स्ट नंबर क्वेश्चन, इसमें करना क्या है। तीन दूनी छः और छः तरीक अट्ठारह। कुछ समझ में आ रही है बात? चलो बताओ कमेंट में क्या हो रहा है, फ़ौरन बताओ इसमें क्या हो रहा है मेरे दोस्तों, फ़ौरन बताइए। चलिए चलिए बताइए। तीन दूनी छः, नौ दूनी अट्ठारह, अठारह तेई चौवन, ठीक है, और सत्ताईस दूना चौवन। यहाँ कौन सा अक्षर आएगा कि इसका दोगुना हो जाएगा, तो यहाँ पर इक्यासी हो जाएगा। ठीक है, बात समझ में आ गई ना। ठीक है, सेकंड क्वेश्चन पर चलते हैं। तीन दो छः आठ अट्ठारह चालीस बहत्तर दो सौ चालीस, कौन सा स्थान पे क्वेश्चन आ जाएगा? चलो बताइए फ़ौरन, इसमें कौन सा आंसर हो जाएगा, क्या मेथड चल रहा है मेरे दोस्तों, बताइए फ़ौरन।
भाई दोस्तों इसमें क्या चल रहा है सेकेंड नंबर क्वेश्चन में, कुछ बात समझ में आई क्या चल रहा है? हाँ तो इसमें चल रहा है, देख लीजिएगा, दो सीरीज हैं इसमें, तीन दूनी छः, त्रिक अट्ठारह, अट्ठारह चौक बहत्तर और बहत्तर पंचे इतना आ जाएगा। देखो दूसरी सीरीज में क्या है, दो चौके आठ, आठ पंच चालीस और छः का गुणा हो रहा है, यानी कि अब पहली सीरीज में अक्षर आएगा, यानी कि तीन दूनी छः और छः त्रिक अट्ठारह, अट्ठारह और अठारह चौक बहत्तर, बहत्तर पंचे तीन सौ साठ, यानी ऑप्शन डी इसका सही ऑप्शन हो जाएगा। ठीक है, क्वेश्चन नंबर तीन पे आइए देखते हैं क्या हो रहा है। पाँच चार नौ, ठीक है, बताइए कमेंट में, समय आपके पास है बीस सेकेंड, फौरन आंसर दीजिए, फौरन, देर नहीं लगाना है, बिल्कुल देर नहीं लगाना है, देर नहीं लगाना है, फौरन आंसर दीजिए इसमें तीन नंबर में। ठीक है, कमेंट में बताइए इसका आंसर, आप लोग, आपके लिए हम छोड़ दिए रहे हैं। आइए चार नंबर पर बताइए, चार नंबर पे आते हैं। चार नंबर पर क्वेश्चन क्या लिखा है, एकदम बेहतरीन तरीके से देख लीजिएगा। चार नंबर उन्नीस, कभी कभी ये ज़रूर देख लीजिए, ज़्यादातर में दो सीरीज चलती हैं दोस्तों, बहुत अच्छा। और चार नंबर में क्वेश्चन में क्या चल रहा है देख लीजिए, पहला उन्नीस, चौबीस, अट्ठारह, पच्चीस, बहुत बढ़िया, एकदम सरल क्वेश्चन है, पकड़ में आ गया भाई साहब। इसमें ये हो रहा है उन्नीस, अट्ठारह, सत्रह, सोलह, अब इसमें देख लीजिए चौबीस, पच्चीस, छब्बीस, सत्ताईस, यानी एक घटा रहा है और दूसरी चीज़ में बढ़ा रहा है, तो इसमें दूसरी चीज़ में आएगा, यानी कि सत्ताईस हो जाएगा ऑप्शन, यानी ऑप्शन इसका हो जाएगा सी, एकदम राइट आंसर बिल्कुल। पाँच नंबर का सवाल दीजिए, बात समझ में आ रही है ना? अगर आपको बात समझ में आ रही है तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं, कोई डाउट नहीं होना चाहिए आपके मन में। पाँच नंबर बताएं सवाल फौरन। नौ, उन्नीस, तीस, बयालीस, पचपन, उनहत्तर, फिर यहाँ पर क्या आएगा चलिए बताइए। चौरासी तो आएगा, आंसर मैंने तो टिक कर दिया है, लेकिन कैसे आएगा ये तो जानना ज़रूरी है ना, ये बताइएगा कैसे आ रहा है, फौरन बताइए। हम्म, समझ में आ रहा है ना, मज़ा आ रहा है ना, एकदम मज़ा आने वाला है, एकदम सिखा दूंगा आप लोगों को, चिंता ना करिए, एकदम बेहतरीन तरीके से। चलो बताओ, फ़ौरन बताओ, टाइम ना वेस्ट करो भाई साहब, फ़ौरन बताओ क्या हो रहा है, बताते रहो बताते रहो, बताओ बताओ, फ़ौरन बताओ भाई, फ़ौरन बताओ, फ़ौरन बताओ, बताओ भाई बताओ, तुरंत पकड़ा करो। इसमें दस का अंतर है, देख लीजिए दस बढ़ा दिए हैं, पहले वाले में कितने बढ़ा दिए हैं, पहले वाले में बढ़ा दिए हैं दस, इसमें दस, इसमें ग्यारह, इसमें बारह, इसमें तेरह, इसमें चौदह, तो इसमें कितना बढ़ाना है पंद्रह, यानी उनहत्तर में आप पंद्रह जोड़ेंगे कितना हो जाएगा चौरासी, यानी कि ऑप्शन सी। बिल्कुल समझ में आ गया ना, दिमाग लगाते तुरंत बताया करें, टाइम ना लीजिएगा, ठीक है। फिर इसमें छः नंबर में देखिएगा आठ चौबीस बारह, कुछ समझ में आएगा ना, आठ तीन चौबीस और बारह का तुरंत एकदम इजी सवाल है भाई साहब, इसमें है क्या बताइए। आठ तीन चौबीस, अठारह तेईस चौवन, तो बारह का तीन गुना छत्तीस, option B will be the right answer. Okay, बात समझ में आ रही है ना? बहुत बढ़िया, एकदम बेहतरीन तरीके से बाद में समझ में आनी चाहिए। सात नंबर में देखते हैं, एक नौ आठ, आपके लिए सरल बना दिया है कि कैसे आपको समझ में आना है, क्वेश्चन कैसे करना है, ये आपके दिमाग में होना चाहिए कि कैसे कौन क्या क्या हो सकता है। तो इसमें एक बात और बता रहे हैं आपको, वीडियो में आ चुके हैं बीच में, कि इसमें चार चीज़ ही होता है। क्या क्या होता है? प्लस हो जाता है, माइनस हो जाता है, भाग हो जाता है और गुणा हो जाता है। अगर संख्या तेज़ी से बढ़ रही है तो गुणा होगा, औसत में बढ़ रही है तो प्लस होगा, नहीं तो घट रही होगी, और बहुत अगर धीमे हो रहा तो भाग हो जाएगा। ठीक है, बात समझ में आ चुकी है, बिल्कुल बहुत सही। इसमें देख लीजिएगा, इसमें आठ का अंतर, इसमें आठ का अंतर, इसमें सोलह का अंतर, इसमें चौबीस चौबीस का अंतर, तो इसमें चौबीस जुड़ जाएगा, आंसर हो जाएगा। ठीक है, ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। आइए देखते हैं, आठ नंबर देखते हैं। और मैं आप लोगों को होमवर्क भी देने वाला हूँ, ठीक है, होमवर्क मैं दूंगा, मैं बहुत स्ट्रिक्ट टीचर हूँ, आप लोग याद रखिएगा, क्योंकि सिलेक्शन दिलाना है तो स्ट्रिक्ट तो बनना पड़ेगा दोस्तों। चैनल को सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर कर दें, ठीक है ना। मज़ा आ रहा है ना दोस्तों, बहुत बढ़िया। आइए देखते हैं क्वेश्चन नंबर आठ देखते हैं। तो इसमें क्या है, बहुत अच्छा है, चारों अठी बत्तीस, यहाँ चारों अठी बत्तीस, यहाँ चार का गुणा है, इसमें दो का हो जाएगा, काम खत्म, दो सौ छप्पन आ जाएगा। बात समझ में आई क्या कर हो गया है भैया, चारों अठी बत्तीस, ठीक है, फिर बत्तीस का चार गुना, यानी कि यहाँ आठ का, यहाँ चार का, यहाँ आधा हो रहा है तो यहाँ दो से गुणा होगा, अगर दो से गुणा होगा तो अट्ठाईस दूना एक सौ अट्ठाईस दूना दो सौ छप्पन, option A is the right answer. Okay, बात समझ में आ गई, बहुत अच्छा। नौ नंबर देखते हैं, फिर वही बात, बहुत एकदम बेहतरीन सवाल आ गया है, एकदम बेहतरीन सवाल। सात सात चौदह आठ नौ, बढ़िया, आपके लिए आसान मैंने कर दिया है, दिमाग ज़्यादा लगाने नहीं है। सात सात चौदह आठ बढ़ रहा, नौ बढ़ रहा, दस बढ़ रहा, ग्यारह बढ़ा दो इसमें, इकतालीस में ग्यारह जोड़ दो, बस उसका आंसर हो जाएगा कितना, बावन हो जाएगा, बिल्कुल सही ऑप्शन। दस नंबर क्वेश्चन, चलो बताइए फ़ौरन, चलो बताइए फ़ौरन, टाइम ना लॉस करिए, फ़ौरन बताइए क्या आंसर इसका हो जाएगा। <clears throat> उनतीस उनतीस पाँच चौंतीस, फिर माइनस दो, फिर पाँच पढ़ रहे हैं, फिर माइनस दो रहे हैं, फिर पाँच बढ़ जाएगा। बात समझ में आ गई ना दोस्त, ठीक है, यानी कि इसमें हो रहा है पाँच बढ़ रहा है दो माइनस, फिर पाँच बढ़ रहा है दो माइनस, तो फिर पाँच बढ़ेगा, यानी पैंतीस पाँच चालीस, यानी कि ऑप्शन इसका क्या हो जाएगा, डी हो जाएगा। आप ध्यान से सुनिएगा, ग्यारह से पंद्रह क्वेश्चन आपके लिए हैं, इसका आंसर मुझे चाहिए आपके लिए जो WhatsApp group है उस पर या फिर Telegram channel पर, इस पांचों का आंसर मुझे चाहिए। क्या मेथड आया है, आंसर तो है लेकिन क्या मेथड हुआ है, कैसे हुआ है, ये आपको बताना है, ठीक है। कोताही कोई नहीं बतरनी है, कोई नहीं। और एकदम आपको वीडियो को लाइक शेयर कर देना है, और आप मेरा जो नारा है उसको विशेष याद रखिएगा कि Selected हैं, Selection दिलाएंगे। तो इसी के साथ मेरे दोस्तों, जय हिंद साथियों।